दुश्मन की संख्या हमें मालूम नहीं और वो किसी भी वक्त यहां पहुंच सकते हैं हम सिर्फ 120 हैं हमारे गोला बारूत भी कम पड़ जाएंगे पीछे से सहायता की भी कोई उम्मीद नहीं है और शायद हम सब शहीद हो जाएं आप में से जिसे भी जाना है वह जा सकता है लेकिन मैं आखरी सांस तक अपनी धर्ती मा की रक्षा करूँगा 1962 के भारत चीन युद्ध के दोरान यह प्रेणा और जोश से सराबोर करने वाले कथन थे मेजर शैतान सिंग के जो चीनी सैनिकों के लिए काल थे उनके नेत्रितु में वीर्ता की मिसाल देते मातर 120 सैनिकों ने चीन के लगभग 1300 सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया वह भी हथियारों से नहीं बलकि अपने होसले से एक दिसंबर 1924 को जोधपूर में जन्में शैतान सिंग के खून में ही देश भक्ती थी क्योंकि उनके पिता भी आर्मी अफसर थे शिक्षा पूरी करने के बाद शैतान सिंग को आर्मी में देश की सेवा करने का मौका मिला उनकी कारी कुशलता से प्रभावित होकर जल्द ही उन्हें मेजर रेंक से नवाजा गया। और फिर उनकी तैनाती कुमाउ रेजमेंट में भारत-चीन सीमा से लगते लद्दाक में इस्थित चुशूल घाटी के पास हुई। भले ही उनके पास आधनिक हत्यार नहीं थे। माइनस 30 डिगरी के तापमान में ठंड से बजने के लिए परियाप्त गर्म कपड़े नहीं थे। लेकिन उनके होसले की गर्माईश ने उनके साहसी कदमों को रुकने नहीं दिया। पेट में गोली लगी और वह घायल होकर चटान के सहारे बैठ कर अपनी आखरी सांस तक लड़ते रहे। तीन माह बाद जब बर्फ पिगली और रेजांगला जहां यह युद लड़ा गया था वहां की खबर जब भारतिय सेना को लगी तो टीम वहां पहुँची। वहां जो मनजर था उसे देख कर वह भाव विभोर हो गये। क्योंकि मेजर शैतान सिंग सहित सभी सैनिक अपनी अपनी जगह पर उसी अवस्था में मिले जैसे वह शहीद हुए थे। सीने पर गोली खाए यू प्रतीत हो रहा था मानो अब भी वह युद्ध करने ही बैठे हैं। सलाम है ऐसे पराकरम को जिसने उनकी शौरेता को जगाए रखा। शहादत के बाद भी उनके बलिदानी शरीर को बैठाए रखा। मरनो परांत मेजर शैतान सिंग को परंबीर चक्र से नवाजा गया। आज समस्त आएमसी परिवार मेजर शैतान सिंग और उनके सभी वीर साथियों के अदम्य साहस को नतमस्तक होकर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजली अर्पित करता है। भारत माता की जय वंदे मातरम गड़ा एमसी जिन लोगों ने आएमसी बिजनस पेज को सबस्काइब नहीं किया है वो कृपिया हमें सबस्काइब करें और सबस्काइब करने के बाद बैल आइकन पे क्लिक करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली मिली